हेलो गाइज, यहाँ पर हम सीखने वाले हैं root के जोड़, root के घटा, root के गुना और root के भाग। तो आप एक एक चीज़ को ध्यान से सुनिएगा, अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो आप इस वीडियो के नीचे लिखकर जा सकते हैं। तो गाइज वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको दिख रहा होगा जोड़। तो यहाँ पर जोड़ में पहला सवाल है root two plus root two. तो अब इसको कैसे बनाना है, यहाँ पर देखिए root के आगे कुछ है कि नहीं। अब यहाँ पर भी देखिए root के आगे कुछ है कि नहीं, तो root के आगे कुछ भी नहीं है। जब कुछ भी नहीं है तो आप एक मान लीजिए, ठीक है। तो अब इसे जोड़िए, एक एक कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और जब सेम सेम रहेगा जोड़ में तो आप उसे एक ही गो लिखिएगा। तो सेम सेम है तो आप इसे एक ही गो लिखिएगा, यहाँ पर इस तरह से लिख दीजिए। तो ये आपका आंसर हो गया। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर दूसरा उदाहरण में देखिए root के आगे कितना है, दो है। अब यहाँ root के आगे कुछ भी नहीं है। अब कुछ भी नहीं है तो अब आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, दो यहाँ हो गया और कुछ भी नहीं है तो समझिए कि एक है, तो दो और एक कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। और जब सेम सेम है तो आपको मैंने बता ही दिया है कि आपको एक ही गो लिखना है। तो इस तरह से ये आपका आंसर हो गया। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर एक एक चीज़ को ध्यान से देखिए, root के आगे भी है और यहाँ भी root के आगे भी है। तो अब आप क्या कीजिएगा, जैसा है वैसा ही लिखिए पहले नंबर इस तरह से। और हाँ, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, root वाले क्या है, दो यहाँ पर है और यहाँ भी root में पाँच है, तो ये दोनों सेम नहीं है, तो अब ये जुड़ेंगे नहीं। जैसा है वैसा आप लिख दीजिए, आपको ये बन चुका है। जी हाँ, इस तरह से आप इसे लिख दीजिए, आपका बन गया। जैसा है आप पहले देखिए कि ये root वाला बराबर है कि नहीं, सेम है कि नहीं, तो ये दोनों अलग-अलग हैं। यहाँ पर root टू है और यहाँ पर root फाइव है, तो ये अलग-अलग हैं, तो ये जुड़ेंगे नहीं, ठीक है। चलिए अब घटाव सीखते हैं। यहाँ पर है root का घटाव। पहला में देखिए सवाल है root two minus root two. जब सेम सेम है तो आपको भी पता है कि ये और ये कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ओके, चलिए ये आपका आंसर हो गया। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। घटाव में अगला उदाहरण देखिए, यहाँ पर root के आगे कितना है, तीन है, और यहाँ root के आगे क्या है, कुछ भी नहीं है। तो अब आपको क्या करना है, नहीं है तो एक मान लेना है। तो एक यहाँ पर हो गया और तीन में से यहाँ पर एक गया तो कितना बच गया, दो, और दो क्या है, ये सेम है। अब सेम है तो आपको जैसा है वैसा लिख देना है। जी हाँ, ये आपका आंसर हो गया। ओके, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल यहाँ पर देखिए, root के आगे छः है, यहाँ पर भी root के आगे तीन है, तो जिस तरह है, और यहाँ पर देखिए root में फाइव है और root में टू है, तो ये घटेगा ही नहीं। अब जैसा है उसी तरह आप लिख दीजिए, ये आपका आंसर हो गया। जी हाँ, हो गया। चलिए घटाव हमने सीख लिया, अब थोड़ा सा सीख लेते हैं गुना। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस तरह की अगर आपको गुना दिया रहे तो अब आप क्या कीजिए, root के आगे देखिए क्या है, root के आगे दोस्तों फाइव है और यहाँ भी root के आगे दो है, तो पहले ये दोनों को गुना कीजिए, तो पाँच दूना के कितना हो जाएगा दस। अब इसको क्या कर दीजिए, जब root root जब समान है तो आप समान है तो गुना होता है तो root root हट जाता है, केवल फाइव हो जाएगा। जी हाँ, समझ रहे हैं ना, root root से गुना होगा तो root हट जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये समान है, दोनों दोनों तरफ पाँच ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जब समान रहेंगे तभी गुना होंगे, तभी root हटेंगे, नहीं तो समान नहीं है तो गुना होंगे लेकिन root हटेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया दस पचे पचास, तो ये आपका आंसर हो गया। अब यहाँ पर गुना का एक और उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है चार, आगे आगे यहाँ पर तीन है, तो पहले ये दोनों को गुना कर लीजिए, तो चार तिया हो जाएगा बारह। अब यहाँ पर root वाले देखिए समान है नहीं, समान नहीं है, तो आप क्या कीजिए, गुना का चिन्ह लगाइए, और समान नहीं है तो गुना कर दीजिए। इस तरह से आप गुना कर सकते हैं। द्वितीय कितना हो जाएगा छः, तो अब बारह लिख करके और root में छः, ये आपका आंसर हो गया। तो गाइज इस तरह से आप बना सकते हैं। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं गुना का। यहाँ पर इस तरह का अगर गुना रहेगा तो अब आप क्या कीजिएगा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन है और यहाँ इसके आगे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है तो आप क्या लीजिएगा, एक लीजिएगा। तो गाइज तीन एकम कितना हो जाएगा, तीन से एक में गुना अब हम करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए root root दम समान है, जब समान है और गुना होंगे तो root हट जाएगा, तो यहाँ पर root हट जाएगा। अब तीन के पहाड़ा तीन बार पढ़ लीजिए, आपका नौ आंसर आ जाएगा। तो गुना तो हम देख लिए, चलिए अब भाग भी देख लेते हैं। यहाँ पर root के भाग को देखिए, यहाँ पर है root टू भागा root टू, तो अब आप क्या कीजिएगा, इसको पहले यहाँ पर लिखिए, तो इस तरह से लिखिए बटा में root टू। अब हम भाग लगाएंगे तो काटेंगे तो कितना आ जाएगा, जी हाँ एक, समझ रहे हैं ना, कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। चलिए यह भी देख लीजिए। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं।
भाग का अगला उदाहरण यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसके आगे कितना है, दो है, और यहाँ पर कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या कीजिए, पहले लिखिए दो root थ्री बटा root थ्री। अब यहाँ पर देखिए जो जो सामान आपको दिख रहे हैं काट दीजिए। तो यहाँ पर ये दोनों समान है तो इसको हम काट दिए, बच गया हमारा दो, तो दो हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ओके, चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। अगला और अंतिम उदाहरण है, देखिएगा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर कितना है, बारह है, और यहाँ पर कितना है, दो है। तो पहले नंबर आप लिख लीजिए, जिस तरह है उसी तरह यहाँ पर देख लीजिए। अब इसके नीचे ये लिखिए, यहाँ यहाँ लिख दीजिए ये वाला, तो दो हो जाएगा और root में थ्री। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब क्या कीजिए आप, बारह जो है ये इसे काट दीजिए, दो छक्का बारह। पहले आप यहाँ पर देखिए, इसे हम इस तरह लिख सकते हैं क्या, जैसे हो गया यहाँ पर बारह, अब इसे हम करेंगे गुना करके पंद्रह को क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं, root थ्री गुने root फाइव। आप बताइए इसे लिख सकते हैं root फाइव में? जी हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं, और बटा में हो गया दो और root थ्री। इस तरह हम लिख सकते हैं क्योंकि मैंने आपको बताया था। अब गुना होगा तो root में यहाँ पंद्रह हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब इसे काटिए, root थ्री यहाँ और root थ्री यहाँ ख़त्म। अब यहाँ पर ये दोनों ख़त्म हो गया और ये से दो छक बारह, यहाँ छः हो गया, तो छः हो गया, यहाँ पर root फाइव हो गया। तो यहाँ पर इस तरह से बराबर दीजिए और छः और root फाइव, ये आपका आंसर हो गया। तो गाइज इस तरह से आप बनाने का प्रयास कीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब तो बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।